दोस्तों यदि आप नए बिजनेस की तलाश कर रहे हैं तो csc center खोलना आपके लिए काफ़ी बढ़िया अपॉर्चुनिटी हो सकता है, क्योंकि csc center आपको सैकड़ों सर्विसेज प्रोवाइड करती है, जिससे आप कस्टमर को आप देकर महीने के 50 से 1 लाख रुपए बड़े ही आसानी से कमा सकते हैं। अब csc center में क्या-क्या सर्विसेज मिलते हैं, इसके जो मुख्य सर्विस है जिसके बारे में हम आपको बताते हैं, फिर आपको registration kaise करना है, इसका कैसे tec exam देना है और कैसे यूजर आईडी पासवर्ड लेना है, ये सारी प्रोसेस आपको आज के इस video में हम आपको लाइव दिखाने वाले हैं। क्योंकि ये video थोड़ा सा लंबा होगा लेकिन कंप्लीट प्रोसेस आपको बताएंगे इस video में। Video को आप अंत तक जरूर देखिएगा। अगर आप चाहते हैं कॉमन सर्विस सेंटर 2022 में खोलना, तो जिसका लाइव प्रोसेस आपको आज के इस video में हम आपको बताने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी सारे लोगों को समस्या होते हैं एक csc center खोलने में और इसका आईडी पासवर्ड लेने में, क्योंकि आईडी पासवर्ड किस प्रकार मिलता है इसका कोई लाइव प्रोसेस नहीं दिखाता। हम आपको लाइव प्रोसेस आपको दिखाएंगे। Video को लाइक नहीं किया तो एक लाइक करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि जो भी इस तरह का video हो आपको मिल सकेगा। सबसे पहले समझ लेते हैं कॉमन सर्विस सेंटर जो भी लोग खोलना चाहिए चाहते हैं उसका योग्यता क्या होना चाहिए। देखिए योग्यता अगर आप कम से कम 10वीं पास है तो एक कॉमन सर्विस सेंटर आप खोल सकते हैं। csc center खोलेंगे तो यहाँ पे बहुत सारे सर्विस आपको दिए जाएंगे, जैसे अभी आधार कार्ड में कुछ भी अपडेट करना है तो csc center अगर आपके पास है तो ये आधार का काम भी आप ले सकते हैं। साथ ही किसी भी बैंक का सीएसपी लेना है, जैसे आप मिनी ब्रांच लेना चाहते हो तो इसके लिए भी आपके पास csc id होना जरूरी होता है। जैसे अगर किसी का आयुष्मान कार्ड बनाना है तो csc id है तो उसमें काफ़ी बेहतरीन कमीशन दिया जाएगा। आप ई श्रम कार्ड बनाते हैं उसमें काफ़ी सारे बेनिफिट आपको दिए जाएंगे। वही पैन कार्ड बनाएंगे उसमें भी बहुत सारे कमीशन आपको दिए जाएंगे। किसी का रिचार्ज करते हैं उसमें भी आपको कमीशन मिलेगा। तो ऐसे एक दो सर्विस नहीं है जो कि हम आपको बता सकते हैं, ऐसे सैकड़ों सर्विस है जो कि एक ही पोर्टल पे आपको दिए जाते हैं ताकि आप कस्टमर को अच्छा से अच्छा सर्विस प्रोवाइड कर सके। तो आइए समझते हैं कि कैसे इसके लिए registration करना होता है। Registration के लिए आपको चौदह सौ उनासी रुपया का पेमेंट करना होगा, इस चीज़ को ध्यान रखिएगा क्योंकि ये फ्री में आपको नहीं मिलता है, इसके लिए आपको पेमेंट करना होता है, जिसकी लाइव प्रोसेस आपको आज के इस video में हम दिखाने वाले हैं। चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और पूरी प्रक्रिया बारीकी से आपको समझाते हैं। यकीन मानिए ये video आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होगा अगर आप csc center खोलना चाहते हैं तो। अगर आपके मन में कोई भी सुझाव है तो आप इंस्टाग्राम पे हमें फॉलो कर सकते हैं, Onlineupdatestm से इंस्टाग्राम आईडी है, और साथ ही Telegram Group को भी ज्वाइन कर सकते हैं जहां भी सारी अपडेट जो होती है आपको Telegram Group में दिया जाता है। तो अब चलिए चलते हैं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पर और csc center के लिए कैसे registration करना होता है, कैसे tec certificate मिलता है, ये सारी प्रोसेस आपको हम लाइव दिखाते हैं।
csc id के लिए registration करने के लिए सबसे पहले आपको tec certificate लेना पड़ता है। अब देखिए tec certificate कैसे मिलेगा वो हम आपको बता देते हैं। इस Website पे कैसे आएंगे, सबसे पहले समझिए गूगल ओपन करिए, मोबाइल या लैपटॉप में सर्च करिए Onlineupdatestm dot com, इस Website पे आ जाएंगे और यहाँ पे ऑप्शन मिलता है न्यू csc id registration, आप इस पर क्लिक करेंगे, इस पोस्ट पे आ जाएंगे जिसमें सारी प्रोसेस बताई गई है। एक बार क्लियर कर दे कि csc center लेने के लिए आपके पास डॉक्यूमेंट क्या होनी चाहिए, तो आपके पास आधार कार्ड होना चाहिए, आपके पास पैन कार्ड होना चाहिए, आपके पास एक पासबुक होना चाहिए और कैंसल चेक है तो और अच्छी बात है, नहीं है तो पासबुक है फिर भी आप काम चला सकते हैं। अब समझिए इसके लिए आवेदन कैसे होता है, तो सबसे पहले tec certificate आपको लेना पड़ता है। यहीं पे आएंगे, सारी प्रोसेस को हमने बताई है बारीकी से, और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन registration, आप इस पर क्लिक करेंगे, आप इस Website पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे जब एप्लीकेशन टाइप में आप सेलेक्ट करेंगे तो आपको csc VLE select करना है। जैसे ही csc VLE select करेंगे तो यहाँ पे आपको बोला जाता है कि tec certificate number आप दीजिए। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, फिर यहाँ पे जब अप्लाई वाले पे क्लिक करेंगे ऊपर में ही ऑप्शन मिलेगा, तो नीचे में एक ऑप्शन मिलता है tec certificate, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको tec certificate के लिए registration करना होता है, जहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन विथ अस, आप इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलता है एक लॉगिन का, एक रजिस्टर का। लॉगिन वो लोग करेंगे जो tec certificate के लिए पहले से अप्लाई कर दिए हैं। अगर आप नए यूजर हैं तो सबसे पहले आपको रजिस्टर वाले पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे कुछ बेसिक सा जानकारी, जैसा आपका जो भी नाम है, जिनके नाम से csc id आप लेना चाहते हैं उनका नाम यहाँ पे फिलअप करेंगे। साथ ही उनका जो भी मोबाइल नंबर है वो नंबर आप यहाँ पे डालेंगे, एक ईमेल आईडी आप यहाँ पे देंगे, उनका फादर मदर या किसी भी फीमेल के नाम से करते हैं तो उनका पति का भी नाम आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। नीचे स्क्रॉल करेंगे, आपका जो भी स्टेट होगा, जिस स्टेट से आप आईडी के लिए अप्लाई करते हैं उस स्टेट को सिलेक्ट करेंगे, और जो भी आपका जिला होगा यहाँ से आप अपना जिला सेलेक्ट करेंगे, जो भी जिला आपका होगा। तो जिला सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एड्रेस लिखना है। एड्रेस लिखते समय हमेशा ध्यान रखें एड्रेस फुल लिखना है। जैसे आपका जो भी विलेज होगा इस प्रकार विलेज मेंशन करें, फिर कॉमा लगाएंगे, पोस्ट ऑफिस जो भी होगा वो डालें, फिर कॉमा लगाएंगे, पुलिस स्टेशन जो भी होगा वो डालें, फिर कॉमा लगाएं, और जो भी आपका डिस्ट्रिक्ट होगा वो आप डाल सकते हैं, अन्यथा डिस्ट्रिक्ट आप छोड़ भी सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जेंडर सेलेक्ट करना है कि ये जो आईडी है आप पुरुष के नाम से ले रहे हैं या महिला के नाम से ले रहे हैं, ये आपको यहाँ पे बताना होगा। साथ ही जो भी csc VLE बनने जा रहे हैं उनका डेट ऑफ बर्थ क्या है, तो डेट ऑफ बर्थ के लिए यहाँ पे कैलेंडर मिलता है। सबसे पहले यहाँ पे ईयर वाले पे सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे तो सभी ईयर आपको मिल जाएंगे। जो भी ईयर होगा इसमें जो भी मंथ होगा आप वो सेलेक्ट करेंगे, और जो भी डेट होगा इस प्रकार डेट सेलेक्ट करेंगे। फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे आपसे बोला जाता है कि अपलोड स्टूडेंट फ़ोटो यानी जो भी C S V L E बनने जा रहे हैं उनका एक फ़ोटो देना होगा जिसका मैक्सिमम साइज 50 के बी होता है, जो कि J P G P N G format में आपको अपलोड करना होगा। तो चूज पे क्लिक करके पहले फ़ोटो अपलोड करेंगे, फिर नीचे आएंगे, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है कैप्चा का, जो कि कैप्चा यहाँ पे देखने को मिलेगा, उस कैप्चा को इस बॉक्स में इंटर करना है। फिर एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, आप सबमिट वाले पे क्लिक करेंगे। सबमिट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पेमेंट का गेटवे आएगा। पेमेंट चौदह सौ उनासी रुपया बहत्तर पैसा करना होगा। यहाँ से आप कार्ड से, नेट बैंकिंग से, यूपीआई से किसी भी माध्यम से पेमेंट करेंगे। यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा कार्ड का नंबर डालने का, कार्ड का नंबर डालेंगे, जो भी मंथ होगा, ईयर होगा, सीवीवी नंबर होगा वो डालेंगे। फिर मेक पेमेंट पे आपको क्लिक करना है। और एक बार जब भी आप पेमेंट करें तो इस प्रकार का अगर आपके पास ऑप्शन आता है तो हमेशा आप यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सेंड एनी वे, आप इस पर क्लिक करें, ना कि गो बैक पे। गो बैक पे क्लिक करेंगे आपका पेमेंट कट जाएगा, पेमेंट क्लियर नहीं होगा, पेमेंट आपका फंस जाएगा। इस प्रकार आपका पेमेंट सक्सेसफुल होता है, जहाँ पे आपको एक यूजर नेम में टीईसी नंबर मिलता है और पासवर्ड आपका मोबाइल नंबर होता है और यहाँ पे आपका ट्रांजैक्शन आईडी देखने को मिलेगा। तो इस आईडी को, ये जो टीईसी सर्टिफिकेट आपको मिला है, इसको कॉपी कर लेना है या कहीं भी नोट डाउन करके आपको रख लेना है। फिर यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा लॉगिन विथ अस, आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है लॉगिन का, आप लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। जो भी टीईसी सर्टिफिकेट आपको मिला है वो यूजर नेम है, वो टीईसी सर्टिफिकेट डालेंगे। पासवर्ड आपका मोबाइल नंबर होता है तो उस पासवर्ड को डालेंगे और एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे लॉगिन का, आप लॉगिन वाले पे क्लिक करेंगे। लॉगिन पे क्लिक करते ही ऊपर में आप देखेंगे तो आपका प्रोफाइल फ़ोटो दिखाएगा और साथ ही यहाँ पे आपका सारा डिटेल दिखाएगा, जो सारी डिटेल को हमने हाइड करके रखा है। यहाँ पे आप देखेंगे तो एक ऑप्शन आपको मिलेगा, जब भी आप टेस्ट देने जाते हैं तो उससे पहले एक ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलता है लर्निंग का, आप लर्निंग वाले पे क्लिक करेंगे। एग्जाम कैसे देना है वो सारी प्रोसेस आप समझिए, यहीं पे आपको मिस्टेक नहीं करना है, क्योंकि इसका जो एग्ज़ाम है कोई खास हार्ड नहीं होता है। लोग जो है इस एग्ज़ाम को काफ़ी हार्ड समझते हैं कि कैसे पास करेंगे इसका एग्ज़ाम। तो एग्ज़ाम पास करना बहुत ही सिंपल प्रोसेस है। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिए, एक एक पॉइंट को हम बारीकी से आपको समझाने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले देखिए यहाँ पे 10 असाइनमेंट होते हैं। 10 असाइनमेंट के लिए 10 स्टडी मटेरियल आपको मिल रहा है। साथ ही स्टडी मटेरियल आपको पीडीएफ के फॉर्मेट में भी मिल रहा है। आप इस पर क्लिक करेंगे, इस प्रकार एक पीडीएफ आएगा। आप चाहे तो यहाँ से भी पढ़ सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हम पीडीएफ नहीं देखना चाहते तो उस स्थिति में अगर आप इंग्लिश में वीडियो देखना चाहते हैं, लेक्चर देखना चाहते हैं, तो यहाँ पे 3 लेक्चर दिया गया है। यकीन मानिए इस तीनों लेक्चर को आप देखिएगा, या नहीं तो हिंदी में दिया गया है। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे इस प्रकार एक लेक्चर वीडियो जो है चलना शुरू हो जाएगा। यहाँ से ओपन करेंगे तो इस लेक्चर में जो भी बातें बताई गई है उसको आप बारीकी से अगर आप समझ लेते हैं, इस तीनों लेक्चर को आप देख लेते हैं, तो असाइनमेंट एग्जाम आप देने जाएंगे तो कहीं भी 1% भी आपको कठिनाई नहीं होगी। यही है कि थोड़ा सा समय देकर इस सभी असाइनमेंट को अच्छे से आप देखें। जो वीडियो मिल रहा है, स्टडी मटेरियल है, वही चीज़ आपको वीडियो लेक्चर में बताया जाता है, उसको आप देखकर तब जाइए, जाएंगे आप एग्जाम देना तो एक परसेंट भी आपको दिक्कत नहीं होगा। तो ये एक चीज़ ध्यान रखिए, फर्स्ट असाइनमेंट जब आप देने जाएंगे तो उसके लिए फर्स्ट स्टडी मटेरियल को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। सेकेंड असाइनमेंट देने जाएंगे तो सेकेंड स्टडी मटेरियल को अच्छे से आपको देख लेना है। इसी प्रकार दस आपको असाइनमेंट देने होते हैं तो दसों के लिए अलग-अलग आपको पीडीएफ दिए गए हैं। तो ये असाइनमेंट एग्जाम में आपको ये काम देगा। और जब फाइनल एग्जाम होगा जिसमें आपको पचास क्वेश्चन पूछे जाएंगे, जिसमें ये दसों स्टडी मटेरियल से आपने जो भी पढ़ा है, जो भी वीडियो लेक्चर देखा है, तो उसके अकॉर्डिंग ही आपको एग्जाम देना होता है। अब आइए समझाते हैं कि किस प्रकार आपको इसका जो असाइनमेंट एग्जाम कैसे देना है, फिर फाइनल एग्जाम कैसे देना है, फिर अप्लाई कैसे करना है, ये सारी प्रोसेस समझते हैं। के लिए असाइनमेंट वाले पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे दस असाइनमेंट आपके सामने है। फर्स्ट असाइनमेंट आप देखेंगे तो वहाँ पे आपको ताला लॉक दिखाई देगा, क्योंकि आपको पहले फर्स्ट असाइनमेंट से शुरुआत करना होता है। जो जो आप नीचे आएंगे तो ये सारा ताला जो है आपके सामने खुलना शुरू होगा। तो यहाँ पे हमने जो भी बताया आपको कि जब भी स्टडी मटेरियल को आप अच्छे से पढ़ेंगे तभी जाकर आप एग्जाम देने जाएंगे। जब उस पर क्लिक करेंगे तो इस प्रकार एग्जाम स्टार्ट का ऑप्शन आएगा, जिसमें इस प्रकार क्वेश्चन आएगा। क्वेश्चन का जो भी आंसर होगा आपको यस नो में बताना होगा, जो कि आपके वही स्टडी मटेरियल का क्वेश्चन है, उसको पढ़कर आप एग्जाम दीजिए। फिर आप नेक्स्ट पे क्लिक करिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाएंगे। फिर इसमें जो भी पूछा जाएगा यस नो में बताए। इस प्रकार आपको जो है एग्जाम क्लियर करना है, सभी का आंसर आपको यहाँ पे बताना पड़ेगा। तो इस प्रकार एग्जाम आप देंगे, यहाँ पे बगल में आपको टाइमिंग भी चलेगा और सबमिट एग्जाम पे आप क्लिक करेंगे तो इस प्रकार ऑप्शन आएगा, तो घबराना नहीं है, सेंड एनी वे वाले पे आपको क्लिक कर लेना है। फिर से आपको आईडी पासवर्ड डालकर यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ देखेंगे आपका एक असाइनमेंट कंप्लीट हो चुका है। फिर आपको असाइनमेंट पे क्लिक करेंगे तो आपके सेकेंड असाइनमेंट का ताला जो है इस प्रकार ओपन हो जाएगा और फर्स्ट असाइनमेंट में आपको कितना नंबर मिला वो भी आपको देखने को मिल जाता है। तो इस प्रकार आप सेकेंड एग्जाम देने के लिए रेडी होते हैं। सेकेंड वाले पे जब ताला वाले पे आप क्लिक करेंगे तो फिर आपका सेकेंड जो असाइनमेंट एग्जाम है स्टार्ट होगा। स्टार्ट एग्जाम पे क्लिक करेंगे, इसमें भी जो भी क्वेश्चन पूछे जाएंगे ये सभी क्वेश्चन आपको जो है आंसर यस नो में बताना है। उसके बाद फिर से आप जब असाइनमेंट वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे जितने सारे आपने एग्जाम दिया है वो असाइनमेंट सभी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे दस असाइनमेंट होते हैं, जब इस पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए हमने दसों असाइनमेंट इस प्रकार कंप्लीट किया, जिसमें जितना मार्क्स होगा आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो इसमें घबराने की कोई बात ही नहीं है, बड़े ही आसानी से आप इसका एग्जाम दे सकते हैं। जिसके लिए जो स्टडी मटेरियल है खासकर आप इसका खास ध्यान रखें और अच्छे से इस वीडियो लेक्चर को देखें। हंड्रेड में हंड्रेड परसेंट मैं गारंटी देता हूँ कि अगर इसको आप देख लेते हैं और एग्जाम देने जाते हैं तो हंड्रेड परसेंट आप इसमें पास कर जाते हैं। तो पहले असाइनमेंट एग्जाम आपको दे देना जरूरी होता है। अब देखिए काफ़ी सारे लोगों को ये समस्या होता है कि लगता है कि फाइनल एग्जाम हम कैसे दें। फिलहाल इतना तक हम आपको बता दिए। अब आइए समझाते हैं कि अगर आपको लगे कि हाँ हमने अच्छे से सारा कुछ कंप्लीट कर लिया है, स्टडी भी अच्छे से किया है, तो अब आपको फाइनल एग्जाम देना है। अगर आप चाहते हैं कि नहीं हमें टीईसी सर्टिफिकेट भी हमें मिल ही जाए, लगातार ही, तो उसके लिए आपको फाइनल एग्ज़ाम देना होता है। फाइनल एग्ज़ाम देते समय कुछ चीज़ों का ध्यान रखें। जगह वैसा होना चाहिए जहाँ पे किसी भी प्रकार के शोर गलाबा नहीं होना चाहिए, जहाँ पे एकदम शांत वातावरण होना चाहिए। साथ ही ये फाइनल एग्ज़ाम आप मोबाइल से नहीं दे सकते हैं, आपके जो लैपटॉप है जिसमें क्रोम या फायरफॉक्स है, इस सबसे भी नहीं देंगे, क्योंकि इसके लिए अलग एक सॉफ्टवेयर आता है। कैसे होगा, जैसे जैसे ही आप टेक एग्जाम वाले पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपसे पूछा जाएगा कि आप लैंग्वेज बताइए किस लैंग्वेज में देना चाहते हैं। तो यहाँ पे इंग्लिश देकर बहुत लोग घबरा जाते हैं कि इंग्लिश में कैसे होगा, हम इंग्लिश जानते ही नहीं हैं। बिल्कुल घबराना नहीं है, जो भी क्वेश्चन होता है जो कि हिंदी इंग्लिश दोनों में रहता है। तो आप यहाँ से लैंग्वेज सेलेक्ट करें और सबमिट वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार दिखाएगा योर फर्स्ट स्टेप, आप ओके वाले पे क्लिक करें। इस प्रकार थोड़ा सा वेट करना है। इस प्रकार का एक डैशबोर्ड आएगा जहाँ पे आपको एक सेटअप जो है सीएससी ब्राउजर का होता है, जिसको सबसे पहले डाउनलोड करना होता है, जिसके लिए फर्स्ट स्टेप है उस पर क्लिक करेंगे। ये सेटअप आपको अपने लैपटॉप में इंस्टॉल करना होता है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे एक सेटअप आपके लैपटॉप में डाउनलोड होना शुरू होगा। इसको डाउनलोड होने दीजिए, समय लगेगा, इकसठ एम बी का है। जब ये डाउनलोड होगा उसके बाद इसको आपको इंस्टॉल करना होगा। जब आप इसको इंस्टॉल कर लेते हैं फिर यहाँ पे आपको स्टार्ट एग्जाम का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करके टीईसी फाइनल एग्जाम देने में आपको समस्या लगती है तो हमारे website online update S T M dot com में आएंगे। यहाँ पे सर्च का ऑप्शन मिलेगा जिसमें आपको सर्च करना है टीईसी एग्जाम लिखकर आपको सर्च कर देना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे हमने एक पोस्ट लिख रखा है जिसमें हमने सारी प्रोसेस को समझाया टीईसी एग्जाम कैसे पास करें। आप इस पर क्लिक करेंगे, जहाँ पे हमने एक एक बिंदु को क्लियर किया कि अगर कोई छात्र को लगता है या जो बीएलई है उनको लगता है कि सीएससी एग्जाम में अगर हम फेल हो जाएंगे तो उसके बाद क्या होगा, टीईसी फाइनल एग्जाम क्या है, कैसे होगा, ये भी बताया है और कैसे आप इसको पास कर सकते हैं, जिसका एक एक बिंदु को हमने क्लियर किया है। तो इस पोस्ट को भी आकर आप पढ़ सकते हैं। इसका क्या शॉर्टकट होता है एग्जाम पास करने का, जो वीडियो हम आपको इस नए यूट्यूब चैनल जो कि मेरा ही है राहुल सुडी के नाम से, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसमें बहुत जल्द हम एक सीरीज स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें आपको सीएससी एग्जाम कैसे पास करना है फाइनल एग्जाम, उसका शॉर्टकट ट्रिक बताएंगे किस प्रकार आप करेंगे। तो इस चैनल से जुड़िए, जो भी लोग नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, इस चैनल पे हम इसका सीरीज स्टार्ट करेंगे। तो जैसे ही आपका एग्जाम कंप्लीट होता है फिर यहाँ पे आप, अ, स्टार्ट टेस्ट पे जब क्लिक करेंगे तो फिर से यहाँ पे लॉगिन वाले पे आप क्लिक कर लेंगे और जो भी आईडी पासवर्ड होगा उसको डालेंगे। डालने के बाद यहीं पे आप देखेंगे तो लेफ्ट साइड में एक ऑप्शन आपको ऐड हो जाएगा सर्टिफिकेट डाउनलोड का। आप इस पर क्लिक करके आप अपना सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर सकते हैं। आपको चेक करना कि हमने पास किया है या नहीं किया, तो इसके लिए असाइनमेंट का ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक करें और नीचे आए आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है टेक एग्जाम, आप इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा लैंग्वेज सेलेक्ट करने का, लैंग्वेज सेलेक्ट करके सबमिट करें और यहाँ पे इस प्रकार मैसेज आएगा कि you have already pass exam kindly. इस प्रकार यहाँ से टी सर्टिफिकेट को डाउनलोड करेंगे, इस प्रकार आपका सर्टिफिकेट देखने को मिलेगा जिसको आप संभाल कर रख सकते हैं या अपने शॉप पे भी लगा सकते हैं। अब चलिए कैसे इसके लिए अप्लाई करना वो प्रोसेस आपको बताते हैं।
तो ये मेन काम था tec certificate लेना, जो कि बहुत बड़ा काम होता है tec certificate लेना। देखिए एक चीज़ आपको हम अवेयर करना चाहेंगे, इस video के नीचे अगर कमेंट बॉक्स में कोई ऐसे ऑडियंस आपको कमेंट करके कहे कि हम आपको csc id दिलवा देंगे, आप हमें कांटेक्ट करें, वो अपना नंबर देंगे, तो कभी भी इस झांसा में ना पड़े। पड़ेंगे तो फिर आपके साथ फ्रॉड हो सकता है। और कभी भी हमारे चैनल के नाम लेकर भी कोई आपसे पैसा मांगे तो ये काम आप नहीं करें, क्योंकि हमारी टीम कभी भी आपसे किसी भी प्रकार की पैसा नहीं मांगती है, क्योंकि हमारा जो भी जानकारी होता है रियल होता है और जो भी जानकारी होता है हम बिल्कुल फ्री में बताने की कोशिश करते हैं। कभी भी आप हमसे कांटेक्ट करना चाहते हैं तो आप इंस्टाग्राम पे फॉलो करिए, Onlineupdatestm से Telegram Group को ज्वाइन करिए। इसके अलावा हम कहीं भी आपसे बात नहीं कर सकते हैं। अब देखिए, आप टी से जब सर्टिफिकेट मिल जाता है तब फिर से आपको आवेदन करना होता है, जो कि csc VLE बनने के लिए आपको आईडी पासवर्ड लेने के लिए इस Website पे ही आएंगे। यहाँ पे ऑप्शन मिलता है ऑनलाइन registration, आप इस पर क्लिक कर ले। क्लिक करने के बाद इस Website पे आ जाएंगे और यहाँ पे अब आपको सिलेक्ट करना है csc VLE। उसके बाद आपसे मांगा जाएगा कि भाई tec certificate number आप अपना दीजिए। वो tec certificate जो अभी हमने आपको बताया, जब आप चौदह से नवासी रुपया का पेमेंट करेंगे तो आपको मिलेगा वो नंबर, tec number डाले, फिर मोबाइल नंबर डाले, कैप्चा डाले, फिर आपको सबमिट पे क्लिक करना है।
तो जो भी नंबर आपका होगा उस पर एक ओटीपी भेजा गया होगा और मेल पे भी ओटीपी गया होगा। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा डालना है, यहाँ पे वो आपको ईमेल आईडी डालना है, कैप्चा डालकर सबमिट पे आपको क्लिक करना है। फिर आपका जो भी ईमेल आईडी डालेंगे उस पर ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी डालकर कैप्चा डालकर यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे इस प्रकार डैशबोर्ड मिलेगा, यहाँ पे आपको आधार नंबर डालनी है। उसके बाद आपका नाम, ये जो भी डिटेल आपने फिलअप किया था देखने को मिलेगा। यहाँ पे फिर से स्टेट आपसे पूछा जाएगा, फिर उस स्टेट के अनुसार जो भी आपका जिला होगा, जिला का लिस्टिंग खुलेगा, अपना जिला सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका लोकेशन टाइप पूछा जा रहा है कि अगर आप मानिए ग्रामीण क्षेत्र से आते हैं तो रूरल सेलेक्ट करें, शहरी से आते हैं तो अर्बन सेलेक्ट करें। आधार वेरिफिकेशन के लिए आपसे पूछा जाएगा कि अगर मानिए आधार से नंबर लिंक है तो ओटीपी करेंगे, अगर नहीं लिंक है उस स्थिति में एफएमआर सेलेक्ट करेंगे तो आप यहाँ पे फिंगर के माध्यम से भी ये केवाईसी कर सकते हैं। फिर ये कैप्चा डाले, कैप्चा डालने के बाद I agree करके यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको I agree करना होगा। अगर मान लीजिए ओटीपी से आप करते हैं तो ओटीपी सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पे सिलेक्टेड रहेगा। अगर मान लीजिए ओटीपी से नहीं लेगा उस स्थिति में आप फिंगर से भी ये काम कर सकते हैं। फिर यहाँ पे ऑप्शन मिलता है जनरेट ओटीपी, इस पे क्लिक करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे, जो भी नंबर आपका लिंक होगा उस पर एक ओटीपी भेजा गया होगा, वो ओटीपी डालकर वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे।
उसके बाद आगे की जो इंटरफेस है यहाँ पे जो भी डिटेल पूछा जा रहा है, आपको शॉप का डिटेल पूछा जा रहा है। जैसे शॉप का जो भी नाम होगा नाम डालेंगे, उसके बाद यहाँ पे फुल डिटेल उनका डालेंगे, उसके बाद स्टेट सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करेंगे, फिर आपको ब्लॉक सेलेक्ट करनी है, उनका जो भी
पंचायत होगा सिलेक्ट करेंगे, विलेज सिलेक्ट करेंगे। नीचे में आपको पोस्ट ऑफिस पूछा जाता है, पिन कोड पूछा जाता है। ये बेसिक डिटेल जो है, जो एड्रेस है फिलअप करेंगे। उसके बाद जब नीचे देखेंगे लेटीट्यूड और लैंगिट्यूड आपको सिलेक्ट करने के लिए यहाँ पे पॉइंट ऑन मैप का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। आपका जो भी वर्तमान लोकेशन होगा ये लोकेशन आपको यहाँ पे सिलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद क्या करेंगे तो ये ऑटोमेटिक आप जहां से आवेदन दे रहे हैं वो यहाँ पे देखने को मिलेगा। मेरा सीतामढ़ी बिहार है तो देखिए सीतामढ़ी बिहार यहाँ पे देखने को मिल रहा है। उसके बाद क्या करेंगे, आप इसको जूम भी कर सकते हैं।
यहाँ पे लैंगिट्यूड लैटिट्यूड आपको जो है अपने अकॉर्डिंग जहाँ भी आपका शॉप होगा इसको जूम इन जूम आउट करके और इस कर्सल को इधर उधर करके आप करेंगे तो ये लैटिट्यूड और लैंगिट्यूड आपको पॉइंट हो जाएगा। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। तो इस प्रकार इसको सेलेक्ट कर लेना है, जो कि जहां आपका शॉप होगा वहां आपको सिलेक्ट करना है।
उसके बाद यहाँ पे पैन कार्ड आपका इंडिविजुअल होगा, यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, पैन नंबर डालेंगे, वेरीफाई पे क्लिक करेंगे। उसके बाद बैंक का कुछ डिटेल भरना है, जैसे बैंक सेविंग है, करेंट है, ये बतानी है आपका अकाउंट। आप अपना नाम डालेंगे, आईएफएससी कोड डालेंगे और अकाउंट नंबर डालेंगे। यहाँ पे कैंसिल चेक आपको अपलोड करनी है। अगर मान लीजिए किसी के पास कैंसिल चेक नहीं है तो आप अपना पासबुक भी अपलोड करेंगे। इस प्रकार आपका जो चेकबुक डालेंगे वो देखने को मिलेगा। आधार यानी केवाईसी डॉक्यूमेंट में आपने जो भी सिलेक्ट किया होगा, जो भी सिलेक्ट करना भी चाहते हैं वो यहाँ पे ऑप्शन मिलता है, वो सिलेक्ट करेंगे। केवाईसी डॉक्यूमेंट नंबर डालकर यहाँ पे उसको अपलोड करना है। उसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है सबमिट का, सबमिट वाले पे क्लिक करना है आपको। सबमिट करते ही आपका जो आवेदन है सबमिट हो जाता है। इस प्रकार आपका एक रेफरेंस नंबर मिलता है, इसी से आप अपना आवेदन जो है ट्रैक कर सकते हैं। एक चीज ध्यान रखिएगा, सीएससी आवेदन करने के बाद आपको एक से तीन महीना के बीच में समय लगता है ट्रैक करने के लिए। यहीं पे जब आप आएंगे,
जब भी आप अप्लाई कर देते हैं तो इस प्रकार का जब प्रिंट आउट निकलता है तो आपको दो काम जरूर कर लेना चाहिए। पहला है कि आप जब यहाँ पे प्रिंट आउट के नीचे आप देखेंगे, जो कि अनिवार्य है, काफ़ी सारे लोग बोलते हैं कि मेरा आईडी अप्रूवल नहीं होता है। देखिए रीजन क्या होता है नहीं और अप्रूवल होने का, ये समझिए। यहाँ पे नोट आप पढ़िए, क्लियर किया जा रहा है, it is mandatory of the user to print download a copy, यानी जो भी आपने डाउनलोड कॉपी जो है जो कि आपने सबमिट किया है, ये जो कॉपी है जो कि डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होते हैं आपके ज़िले के सीएससी के लिए बनाए जाते हैं, उनके पास आपको जमा करना अनिवार्य है। अगर ये काम आप नहीं करते हैं तो फिर ये भूल जाइए कि आपका सीएससी आईडी जो है इतना जल्दी अप्रूव हो जाए। बहुत केस में तो एक एक साल हुआ है, लोगों का अप्रूवल नहीं हुआ है, इस चीज़ को भी ध्यान रखिए। तो जब भी, भी आप फॉर्म को सबमिट करते हैं तो नियरेस्ट में आप अपने डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर से मिलिए, कैसे आप उनसे कांटेक्ट करेंगे उसका भी हम आपको सोल्यूशन आपको इसी वीडियो में बता रहे हैं। वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम आपको आईडी तक, यानी जब आईडी कैसे अप्रूव होता है, कैसे आईडी मिलने के बाद आगे की क्या काम करना, सारी बातों को हम जिक्र करेंगे। वीडियो को आप अभी ज़रूर देखें, अभी बहुत चीज़ें अभी बाकी है। ये सभी पे आपका जो सिग्नेचर होना चाहिए, जिसमें कैंसिल चेक, पासबुक और पैन कार्ड और जो भी आपका फ़ोटो है वो होना चाहिए और जाकर अपने डिस्ट्रिक्ट मैनेजर से आपको मिलना ही चाहिए। अब आपका मेन प्रॉब्लम है कि आप कैसे पता करेंगे कि आपके डिस्ट्रिक्ट मैनेजर जो है कहाँ बैठते हैं, उनका क्या कॉन्टैक्ट नंबर है। तो आप डोंट वरी, आप हमारे Website पे आइए, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है C S C district contact number, district DM contact number, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद बहुत ही सिंपल है, आप अपना स्टेट सेलेक्ट करिए, जिस भी स्टेट से आप आवेदन दे रहे हैं जिला को सेलेक्ट करिए और साथ ही सर्च पे क्लिक कर दीजिए। बड़े ही आसानी से आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर होंगे, डिस्ट्रिक्ट मैनेजर होंगे, उनका यहाँ पे नंबर और ईमेल आईडी शो अप करेगा। इनको कांटेक्ट करिए और पूछिए सर आपका ऑफिस कहाँ है, वहाँ जाकर ये सभी डॉक्यूमेंट को आप सबमिट करिए, वो आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई करेंगे। विद इन उम्मीद रखिए अगर आप ये मिल लेते हैं तो एक मंथ के अंदर में ही आपका आईडी को अप्रूवल करेंगे, आपका सेंटर वेरिफिकेशन करेंगे। तो यहाँ से पहले कांटेक्ट करिए और जाकर आप उनसे मिल लीजिए। अब आइए समझाते हैं कि किस प्रकार चेक करेंगे कि आपका आईडी अप्रूवल हुआ है या नहीं हुआ है। हुआ है तो आगे की क्या प्रोसेस करना वो भी समझ लीजिए। ये चेक करने के लिए इसी Website पर आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है ट्रैक स्टेटस का, आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद अपना रेफरेंस नंबर डालिए, जो रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा, जो भी प्रिंट आउट आपका निकला होगा, यहीं पे आप ऊपर में देखेंगे इस प्रकार एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर आपको मिला होगा। इसको सिंपली कॉपी कर लेना है आपको, यहाँ पे आपको पेस्ट करना है और सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट
उसके बाद इस प्रकार देखने को मिलेगा डियर कस्टमर, आपका जो भी नाम होगा, आपका जो भी रेफरेंस नंबर है जो कि अंडर रिव्यू में है, जो कि आपका ये सारा रिव्यू होता है, क्वालिटी चेक होता है, उसके बाद ही आपका अप्रूवल और रिजेक्टेड का ऑप्शन आता है।
तो ये सभी प्रोसेस होने में यहाँ पे देखेंगे तो कुछ दिन बाद जब आप ट्राई करेंगे, एक दो महीना बाद देखेंगे तो आपका आईडी अप्रूवल होगा, का नाम शो अप करेगा, अकाउंट हैव बीन क्रिएटेड। इतना काम अगर आप करते हैं, जो रूल हमने आपको बताया, जो नियम आपको बताया, जिस प्रकार आपको फॉर्म भरना बताया, अगर ये सारी प्रोसेस को आप हमारे बताए गए प्रोसेस को अपनाते हैं तो 100 में 100% मैं गारंटी देता हूँ कि आपका C S C I D hundred percent approval होगा। तो यहाँ पे आपका C S C I D generate हो जाता है। अब इसके आगे की प्रोसेस क्या करना होता है वो भी समझ लीजिए। उससे पहले आपसे एक प्यारा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो एक लाइक जरूर करिए, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हमारे चैनल के द्वारा जो भी इन्फॉर्मेशन होता है हंड्रेड परसेंट रियल जानकारी आपको मिलेगा और साथ ही जो भी अपडेट होगा आपको मिलेगा ही। आप जाकर देखिए हमारे वीडियो को, जो भी जानकारी होता है बिल्कुल सही जानकारी ही प्रोवाइड किया जाता है, इसलिए सब्सक्राइब करना मत भूलिए ताकि जो भी जेन्युइन वीडियो हो आपको मिल सके। तो चेक करें और जो आपको आईडी क्रिएट हुआ है उसको कॉपी कर ले, यहाँ पे अकाउंट वाले पे क्लिक करें और जो सी एस सी I D अभी आपको मिला है आपको इस पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आप सिलेक्ट कर लेंगे। फिंगर के माध्यम से आपको केवाईसी करना होगा, कैप्चा डालकर सबमिट वाले पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का डैशबोर्ड आएगा, जहाँ पे थोड़ा सा वेट करना है। आपके सिस्टम में मार्फो या मंत्रा होना चाहिए, फिंगर डिवाइस को सिलेक्ट करिए और जब लाइटिंग जलेगा, डिवाइस आपने लगाया है फिंगर डिवाइस, उसमें एक लाइटिंग जलेगा, उस लाइटिंग में आपको अपना फिंगर अटैच करना है।
फिंगर जैसे ही आप अटैच करेंगे, थोड़ा सा वेट करेंगे और कैप्चर होने के बाद आपका आगे की प्रोसेस इस प्रकार देखने को मिलेगा, जिसमें आपका नाम शो करेगा और स्टेटस एक्टिवेट यानी आपका आईडी एक्टिवेट हो चुका है। उसके बाद नीचे देखेंगे तो काफ़ी सारे ऑप्शन है, जैसे केवाईसी अपडेट करना होता है, बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन आपको मिलता है टीईसी सॉरी आपका csc certificate, जो कि इस प्रकार दिखाई देगा। इस सर्टिफिकेट को सिंपली आपको डाउनलोड करके अपने शॉप पे लगा लेना है। इस प्रकार आपका सीएससी सर्टिफिकेट भी आ जाता है। तो ये कुल प्रोसेस था एक सीएससी आईडी लेने का। और जब आईडी मिलता है तो इस प्रकार आप ये सारी कामों को भी कर सकते हैं। इससे आपको अपना आईडी कार्ड भी मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप अपना आईडी कार्ड भी डाउनलोड कर सकते हैं। मेन काम करना है, अकाउंट सेटिंग पे क्लिक करें। उसके बाद आपको सबसे पहले पासवर्ड चेंज करना होगा। तो यहाँ पे डीजी मेल का पासवर्ड यहाँ से आप कर सकते हैं और साथ ही यहाँ पे एक ऑप्शन मिलता है नया पासवर्ड बनाइए, उससे पासवर्ड को आप कंफर्म करिए और फिर ऑप्शन मिलता है अपडेट डीजी मेल पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करिएगा तो आपका डीजी मेल का पासवर्ड क्रिएट हो जाता है। अब सीएससी का पासवर्ड बनाने के लिए कनेक्टिंग पासवर्ड का ऑप्शन मिल रहा है आपको सिंपली, तो इस पर आप क्लिक करिए और यहाँ पे आपके पास तो ओल्ड पासवर्ड होगा नहीं, तो अगर है तो यस करें, नहीं है तो नो पे क्लिक करें। मोबाइल नंबर का ऑप्शन है, जनरेट ओटीपी पे क्लिक करिए। आपका जो भी नंबर होगा, जो लिंक होगा सीएससी से, तो उस पर एक ओटीपी जाएगा। इस प्रकार लोडिंग लेगा, उस ओटीपी को फिल करें। पासवर्ड डालने के बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक करें और जो भी पासवर्ड आप रखना चाहते हैं अपने सीएससी आईडी का, उस पासवर्ड को यहाँ पे नया वाले में डालें, उसी को कंफर्म करें और नीचे में ऑप्शन मिलता है अपडेट पासवर्ड, आप इस पर क्लिक करें। इस प्रकार आपका पासवर्ड सक्सेसफुल रिसेट हो जाता है। उसके बाद क्या करना है, फिर से डिजिटल सेवा के जो पोर्टल है इसको सर्च करना है। अब आपको लॉगिन करके दिखाते हैं कि किस प्रकार लॉगिन होता है। इस पे आने के बाद यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन मिलता है, इस पे आप क्लिक करिए, आईडी पासवर्ड यहाँ पे आप डालिए, फिर कैप्चा डालकर साइन इन वाले पे क्लिक करिए। यहाँ पे कुछ सर्वे आपसे पूछा जाएगा जिसमें आप अपना बेसिक जानकारी फिलअप करेंगे, जो कि आप अपने अकॉर्डिंग देख लेंगे आपका सेंटर कहाँ है, आपका पंचायत कहाँ है, आपका नाम क्या है, आपका गांव का नाम क्या है, ये सभी डिटेल आपको भरना होगा। उसके बाद इस प्रकार सभी सर्विस आपके सामने देखने को मिलेगा। कुछ ऐसे सर्विस भी होते हैं जो अभी आपको नहीं मिलेगा, इसके लिए आपका सेंटर जब वेरिफिकेशन होता है तो सभी सर्विस आपको उसका एक्टिवेट कर दिए जाते हैं। तो घबराना नहीं है, धीरे धीरे सभी सर्विस आपका अप्रूवल हो जाएगा। तो इस प्रकार एक सी एस सी I D लेने के लिए हमने जो भी जानकारी है आपको बताया। वीडियो पसंद आ हो तो लाइक शेयर करना मत भूलिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि जो भी इस तरह का वीडियो होगा आपको मिल सकेगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।